Hello everyone, welcome again in learn with dhritiman. बच्चों आज हम करने जा रहे हैं Class-8 का चैप्टर नंबर 2, और जैसा कि हम हमेशा की तरह बिना देरी के स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट। तो चलिए स्टार्ट करिए। राजस्थान एकीकरण से पूर्व कितनी रियासतों में विभक्त था? राजस्थान एकीकरण से पूर्व कितनी रियासतों में विभक्त था? तो राजस्थान जो था 19 रियासतों, 3 ठिकानों और एक केंद्र प्रशासित प्रदेश में विभक्त था। जो राजस्थान एकीकरण का जो काम था 1948 से लेकर 1956 तक, 1948 से 1956 तक राजस्थान का एकीकरण का कार्य हुआ है। और इसमें जो 19 रियासतें, 3 ठिकाने और एक केंद्र प्रशासित मिलकर क्या हुआ, एक पूर्ण पूरे राजस्थान का निर्माण हुआ था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। राजस्थान को भौगोलिक आधार पर कितने भागों में विभक्त किया गया है? राजस्थान को भौगोलिक आधार पर कितने भागों, भागों में विभक्त किया गया है? तो कितने भाग हैं? थार का मरुस्थल, अरावली पर्वत श्रृंखला जो विश्व की सबसे प्राचीनतम पर्वत श्रृंखला भी है, पूर्वी मैदान और दक्षिण पूर्वी पठार क्षेत्र। दक्षिण पूर्वी पठार क्षेत्र को और क्या कहते हैं? हाड़ौती का क्षेत्र भी कहते हैं। इसको एक मैप से देखते हैं तो हाड़ौती का पठार जो क्षेत्र है वो ये है आपका, है ना। और ये जो आपका पूर्वी मैदान भाग है वो यहाँ पे है। ये वास्तविकता में गंगा का जो विस्तृत मैदान क्षेत्र है, है ना, मैदानी भाग जो गंगा यमुना का जो मैदानी क्षेत्र बनता है वो उसका ही एक भाग है ये मैदान। ये आपकी अरावली पर्वत श्रृंखला होगी और ये आपका मरुस्थलीय क्षेत्र हो गया। इस प्रकार ये चार भागों में हमारे राजस्थान के जो भौगोलिक आधार पर चार भागों में विभक्त किया गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। थार का मरुस्थलीय भाग राजस्थान के कितने जिलों में फैला हुआ है? थार का मरुस्थलीय भाग राजस्थान के कितने जिलों में फैला हुआ है? तो देखिए राजस्थान के बारह, बारह जो जिले हैं उसमें मरुस्थलीय भाग फैला हुआ है, जिसमें राजस्थान के जो थार का मरुस्थल है कहाँ से पाकिस्तान की जो सीमा लगती है, अंतर्राष्ट्रीय सीमा राजस्थान से जो लगती है, वहां से लेकर अरावली पर्वत श्रृंखला तक राजस्थान में ये फैला हुआ है। और लगभग 61% यानी 61% भाग इसका यहाँ पर फैला हुआ है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। विश्व का धनी मरुस्थल किसे कहा जाता है? विश्व का धनी मरुस्थल किसे कहा जाता है? तो देखिए इसका आंसर तो आपको निश्चित रूप से पता है, थार के मरुस्थल को, क्योंकि हम उसी के बारे में बात कर रहे हैं।
थार का मरुस्थल क्यों धनी कहा जाता है? क्योंकि अन्य जो मरुस्थल क्षेत्र हैं, जिसके बारे में हमने पहले भी बात की है कि अन्य मरुस्थलों के तुलनात्मक यहाँ पर इतनी स्थितियाँ प्रतिकूल नहीं है, इतनी प्रतिकूल स्थितियाँ नहीं हैं जितनी कि और मरुस्थलों में होती हैं। तो इस वजह से और मरुस्थलों के जगह पर यहाँ पर ज़्यादा जनघनत्व है, यहाँ ज़्यादा सुविधाएँ हैं, तो इस वजह से इसको धनी मरुस्थल कहा जाता है। ये क्षेत्र क्या है? जनसंख्या क्षेत्र, जनसंख्या में भी बहुत है और राजस्थान का जो 40% जनसंख्या है वो इसी क्षेत्र में निवास करती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। भारतीय महामरुस्थल यानी ग्रेट इंडिया डेजर्ट किसे कहा जाता है? भारतीय महामरुस्थल यानी ग्रेट इंडिया डेजर्ट किसे कहा जाता है? तो किसे कहा जाता है? बाड़मेर, जैसलमेर व बीकानेर के मरुस्थलीय भाग को भारतीय महामरुस्थल या ग्रेट इंडिया डेजर्ट कहा जाता है। बाड़मेर, जैसलमेर में बीकानेर में, बाड़मेर, जैसलमेर व बीकानेर में मरुस्थलीय भाग जो है उसको ग्रेट इंडिया डेजर्ट कहा जाता है। इस क्षेत्र में बालू का स्तूप, जिसे हम धोरे भी कहते हैं, यानी रेत के टीले, ठीक है, बालू का स्तूप या धो, धोरे या फिर रेत के टीले, ये क्या होते हैं जो हवा के साथ अपना स्थान भी बदल लेते हैं। और इस क्षेत्र में मरुस्थलीय वनस्पतियां भी हमें और मरुस्थलों की तरह पाई जाती हैं, है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। राजस्थान का राज्य पुष्प कौन सा है? राजस्थान का राज्य पुष्प कौन सा है? तो हम सभी जानते हैं रोहिड़ा जो है वो राजस्थान का राज्य पुष्प है और ये एक मरुस्थलीय वनस्पति भी है। इसी तरह राजस्थान का राज्य वृक्ष कौन सा है? तो राजस्थान का राज्य वृक्ष खेजड़ी है। राजस्थान का राज्य वृक्ष खेजड़ी है, ये भी एक जो वृक्ष है ये भी मरुस्थलीय वनस्पति के उसमें आता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। राजस्थान के मरुस्थलीय क्षेत्र में पाई जाने वाली प्रमुख घास कौन सी है? राजस्थान के मरुस्थलीय क्षेत्र में पाए जाने वाली प्रमुख घास कौन सी हैं? तो कौन सी हैं? कै, सेवण, धामण, करड़ और आदि। सेवण, धामण और करड़ जो हैं ये कैसी हैं? ये घास मरुस्थलीय घास है जो राजस्थान के थार मरुस्थल में मुख्यतः पाई जाती हैं। कैर, आंख, थोर, लाना, फोग, आरणा, ये क्या है? ये प्रमुख झाड़ियाँ हैं जो इस क्षेत्र में पाई जाती हैं। कौन कौन सी? कैर हो गई, आख, थोर, लाना, फोग, आरणा, ये सभी क्या प्रमुख झाड़ियाँ हैं जो इस क्षेत्र में पाई जाती हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए।
इंदिरा गांधी नहर परियोजना द्वारा किस नदी का जल लाया गया है? इंदिरा गांधी नहर परियोजना द्वारा किस नदी का जल लाया गया है? तो किस नदी का? सतलज नदी का जो पानी है वो राजस्थान में इंदिरा गांधी नहर परियोजना के द्वारा लाया गया है, ताकि जो पश्चिमी मरुस्थलीय क्षेत्र है उसका मरुस्थलीय विस्तार ना हो और वहां पर भी सिंचाई के साधन विकसित किए जा सकें, इसलिए इंदिरा गांधी नहर परियोजना प्रारंभ की गई थी और जो सतलज नदी का जल लेकर आती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान के कितने प्रतिशत क्षेत्र में अरावली पर्वत श्रृंखला फैली हुई है? राजस्थान के कितने प्रतिशत क्षेत्र में अरावली पर्वत श्रृंखला फैली हुई है? तो कितने क्षेत्र में प्रतिशत फैली हुई है? लगभग 9% क्षेत्र में अरावली पर्वत श्रृंखला स्थित है राजस्थान के, है ना। और ये दक्षिण में गुजरात के खेड़ ब्रह्मा से, दक्षिण में जो हमारा गुजरात स्टेट है, गुजरात राज्य है, उसका जो खेड़ ब्रह्मा क्षेत्र है वहां से उत्तर में दिल्ली तक ये छह सौ बानवे, सिक्स नाइन्टी टू किलोमीटर लंबी है, ठीक है। और अरावली क्षेत्र राजस्थान का सबसे ऊंचा क्षेत्र है जो राजस्थान को पूर्वी और पश्चिमी राजस्थान में विभक्त करता है। अरावली क्षेत्र जो है वो राजस्थान का सबसे ऊंचा क्षेत्र भी है जो राजस्थान को पूर्वी और पश्चिमी राजस्थान में विभक्त करता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान की जीवन रेखा किसे कहा जाता है? राजस्थान की जीवन रेखा किसे कहा जाता है? तो किसे कहा जाता है? अरावली पर्वत श्रृंखला को ही राजस्थान की जीवन रेखा कहा जाता है। उसका कारण क्या है? ये मानसूनी पवनों को रोकता है, जिससे दक्षिणी या पूर्वी राजस्थान में वर्षा में सहायता मिलती है। यह पश्चिम भाग में मरुस्थलीय विस्तार को रोक, रोकता है, इस वजह से पूर्वी जो राजस्थान है वो मरुस्थलीय क्षेत्र नहीं है। बहुत सी नदियों का ये उद्गम स्थल भी है या अनेक प्रकार की जड़ी बूटियां और खनिज संसाधन भी पाए जाते हैं। तो राजस्थान के लिए वास्तविकता में एक जीवन रेखा का कार्य करता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान में अरावली पर्वत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? राजस्थान में अरावली पर्वत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो कौन सी है? गुरु शिखर है। गुरु शिखर जो 1722 मीटर है और सिरोही जिले में स्थित है। गुरु शिखर जो चोटी है अरावली पर्वत श्रृंखला की सबसे ऊंची चोटी है राजस्थान में, और ये 1722 यानी 1722 मीटर ऊंची है और सिरोही जिले में ये स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान का पूर्वी मैदान भारत की किस मुख्य नदी का विस्तृत मैदानी क्षेत्र का हिस्सा है? राजस्थान का जो पूर्वी मैदान है भारत किस मुख्य नदी का विस्तृत मैदानी क्षेत्र का हिस्सा है? तो यह गंगा के मैदान क्षेत्र का। देखिए राजस्थान का जो पूर्वी मैदान है वो चंबल, बनास, बाणगंगा व सहायक नदियों से बना हुआ है, उनके मैदानों से बना हुआ है। राजस्थान का जो पूर्वी मैदान क्षेत्र है वो किससे है? चंबल, बनास, बाणगंगा व सहायक नदियों से मैदानों से बना हुआ है। और ये वास्तविकता में देखा जाए तो विस्तृत रूप में गंगा का जो मैदानी क्षेत्र है उसी का ये हिस्सा भी है।
और जब मैदानी क्षेत्र की जब हम बात कर रहे हैं कि नदी के मैदानों क्षेत्र की जब बात करते हैं तो हमें पता है कि यहाँ जनघनत्व सर्वाधिक होता है। जब राजस्थान का ये जो क्षेत्र है मात्र तेईस प्रतिशत है और इसमें जो जनसंख्या है राजस्थान की चालीस प्रतिशत जनसंख्या इसी क्षेत्र में निवास करती है। तो ये राजस्थान का भी सर्वाधिक जनघनत्व का भी क्षेत्र ये है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। उत्खात उत्खात भूमि या बैंडलैंड टोपोलॉजी किसे कहा जाता है? उत्खात भूमि या बैंड बैडलैंड टोपोलॉजी किसे कहा जाता है? देखिए उत्खात भूमि क्या है? अपरदन के कारण बनी उबड़ खाबड़ भूमि, ठीक है, अपरदन के कारण उबड़ बनी उबड़ खाबड़ भूमि जिसे बीहड़ या डांग क्षेत्र भी कहा जाता है। आपने बहुत सारी जगह देखा होगा चंबल के बीहड़ और डांग क्षेत्र, जहाँ मूवीज के अंदर दिखाया जाता है डाकू रहा करते हैं, है ना, चंबल के बीहड़ों में डाकू रहा करते हैं, आज भी सुनने को आता है, है ना। तो अपरदन के कारण बनी जो उबड़ खाबड़ भूमि है ये बीहड़ या डांग क्षेत्र कहलाती है। और जब हम इसकी बात करें तो जो बैडलैंड टोपोलॉजी है, जो सबसे ज़्यादा जो क्षेत्र है ये क्षेत्र चंबल नदी के सहारे कोटा से धौलपुर तक विस्तृत है। ये कहाँ पे है? चंबल घाटी के सहारे, मतलब साथ साथ जो चल रहा है, और कोटा से धौलपुर तक ये क्षेत्र यानी बीहड़ जो क्षेत्र है, चंबल का जो बीहड़ क्षेत्र है वो कोटा से धौलपुर तक फैला हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान के किस क्षेत्र में माही का मैदान स्थित है? राजस्थान के किस क्षेत्र में माही का मैदान स्थित है? तो राजस्थान के दक्षिणी भाग में बांसवाड़ा जो प्रतापगढ़ जिलों में माही और सहायक नदियों द्वारा निर्मित मैदानी भाग है, जिसे माही का मैदान कहा जाता है। जिसे क्या कहा जाता है? माही का मैदान कहा जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, छप्पन का मैदान किसे कहा जाता है? छप्पन का मैदान किसे कहा जाता है? तो देखिए मैदान जो माही मैदान मैदानी क्षेत्र है उसमें छप्पन गांवों का और छप्पन नदी नालों का एक समूह है जिसको छप्पन का मैदान कहा जाता है। माही मैदानी क्षेत्र में छप्पन गांवों एवं छप्पन नदी नालों का जो समूह है उसको छप्पन का मैदान कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान के दक्षिणी पूर्वी भाग में स्थित पठारी भाग को हाड़ौती का पठार किस कारण कहा जाता है? राजस्थान के दक्षिणी पूर्वी भाग में स्थित पठारी भाग को हाड़ौती का पठार किस कारण कहा जाता है? तो देखिए राजस्थान के दक्षिणी पूर्वी भाग के प्राचीन काल में हाड़ावंशी शासकों का क्षेत्र था ये। किसका? हाड़ावंशी शासकों का क्षेत्र था। इन्हीं के नाम की वजह से इसको हाड़ौती का पठार कहा जाता है। और राजस्थान का लगभग सात प्रतिशत क्षेत्र ये कवर करता है। राजस्थान का लगभग सात प्रतिशत सेवन परसेंट क्षेत्र ये कवर करता है। जो इसकी अधिकांश जो भूमि है, अधिकांश जो मिट्टी है वो लावा निर्मित और मध्यम काले रंग की है, मध्यम काली है। और राजस्थान के अन्य पठारों में जैसे उड़िया हुए, आबू, भौराट, मेसा, ऊपरमाल, लसाड़िया के पठार आदि हैं। कौन कौन से हैं? उड़िया, आबू, भौराट, मेसा, ऊपरमाल और लसाड़िया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। राजस्थान में मुख्यतः कितनी प्रकार की जलवायु पाई जाती है? राजस्थान में मुख्यतः कितनी प्रकार की जलवायु पाई जाती है? तो देखिए राजस्थान में पाँच प्रकार की जलवायु पाई जाती है। कौन कौन सी पाई जाती है? राजस्थान के जो पश्चिम भाग में वो इकसठ प्रतिशत जो क्षेत्र है शुष्क और दूसरी अर्ध शुष्क मरुस्थलीय जलवायु है। और अरावली के पूर्व में जयपुर एवं उत्तर पूर्व में उपार्द्र जलवायु पाई जाती है, यानी कुछ आर्द्र जलवायु पाई जाती है। सवाई माधोपुर से उदयपुर तक आर्द्र जलवायु पाई जाती है और इसी इसी प्रकार दक्षिण में बांसवाड़ा व दक्षिणी पूर्वी झालावाड़ में अति आर्द्र जलवायु पाई जाती है। मैं दोबारा रिपीट एक बार कर देता हूँ। राजस्थान के पश्चिमी भाग में इकसठ प्रतिशत क्षेत्र शुष्क और अर्धशुष्क मरुस्थलीय जलवायु है। अरावली के पूर्व में जयपुर एवं उत्तर पूर्व में उप आर्द्र आर्द्र जलवायु है। सवाई माधोपुर से उदयपुर तक आर्द्र जलवायु पाई जाती है और इसी प्रकार दक्षिण में बांसवाड़ा व दक्षिणी पूर्वी झालावाड़ में अति आर्द्र जलवायु पाई जाती है। देखिए राजस्थान का जो अक्षांशीय स्थिति है, भारतीय उपमहाद्वीप में उत्तरी पश्चिम की जो स्थिति है, समुद्र से जो दूरी है, अरावली पर्वत की जो स्थिति है, इन और जो प्रदेश का जो जिस प्रकार से विस्तार है, ये सभी इस चीज़ के कारक हैं कि इसमें इतनी प्रकार की जलवायु पाई जाती है, है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। राजस्थान की औसत वार्षिक वर्षा कितनी है? राजस्थान की औसत वार्षिक वर्षा कितनी है? तो राजस्थान की औसत वर्षा सत्तावन पॉइंट इक्यावन सेंटीमीटर है, five seven point fifty one, fifty seven point five one centimetre जो वर्षा है, यानी सत्तावन पॉइंट इक्यावन सेंटीमीटर औसत वार्षिक वर्षा राजस्थान की मानी जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। राजस्थान में मुख्यतः कितनी प्रकार की ऋतु पाई जाती हैं? राजस्थान में मुख्यतः कितनी प्रकार की ऋतु पाई जाती हैं? तो देखिए मुख्यतः इसमें तीन प्रकार की ऋतु पाई जाती हैं, ग्रीष्म ऋतु, वर्षा ऋतु और शीत ऋतु। ग्रीष्म ऋतु, वर्षा ऋतु और शीत ऋतु। ग्रीष्म ऋतु जो होती है वो कहाँ, कब से कब तक पाई जाती है? जब ग्रीष्म ऋतु की बात करते हैं तो मार्च से जून तक का जो टाइम है वो ग्रीष्म ऋतु का माना जाता है। जुलाई से जो सितंबर का टाइम है वो वर्षा ऋतु का माना जाता है और शीत ऋतु अक्टूबर अक्टूबर से फरवरी तक मानी जाती है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए।
राजस्थान के ग्रीष्म ऋतु में चलने वाली गर्म व धूल भरी हवाएं क्या कहलाती हैं? राजस्थान की ग्रीष्म ऋतु में चलने वाली गर्म व धूल भरी हवाएं क्या कहलाती हैं? देखिए ये स्थानीय पवनें हैं और इसको क्या कहते हैं हम यहाँ पे, उसको कहते हैं लू। इसको लू कहते हैं। लू राजस्थान के ग्रीष्म ऋतु में चलने वाली वो गर्म पवनें हैं जो धूल भरी आंधियां चलाती है और इसकी कई बार जो गति होती है वो 140 किलोमीटर पर आवर तक हो जाती है, यानी 140 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड तक ये हो सकती है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। एक बात और, जहाँ यहाँ ग्रीष्म ऋतु की जब बात करते हैं तो ग्रीष्म ऋतु में जो सामान्यतः जो टेम्परेचर होता है वो जो 30 से 40 डिग्री सेंटीग्रेड माना जाता है। और पश्चिमी राजस्थान जैसे जैसलमेर हो गया, बाड़मेर, बीकानेर, जोधपुर, श्रीगंगानगर, चूरू, इन क्षेत्रों में भी 40-45 डिग्री तक का तापमान हो जाता है। थार मरुस्थल क्षेत्र गर्म क्षेत्र है क्योंकि रेत बहुत जल्दी गर्म भी होती है तो बहुत जल्दी ठंडी भी हो जाती है। इस वजह से दैनिक जो तापांतर है यानी दिन में जो ताप होता है, टेम्परेचर होता है, वो रात में उतना ही ज़्यादा ठंडा भी होता है। तो दैनिक जो तापांतर है बहुत अधिक रहता है। और राजस्थान का सबसे ठंडे स्थान की बात करें तो माउंट आबू रहता है क्योंकि अधिक ऊंचाई के कारण ये बहुत जल्दी ठंडा हो जाता है। नेक्स्ट देखिए, राजस्थान में वर्षा ऋतु सामान्यतः किस माह में आती है? राजस्थान में वर्षा ऋतु सामान्यतः किस माह में आती है? तो देखिए हम अभी बात कर चुके थे, जुलाई से सितंबर माह में वर्षा ऋतु आती है। ठीक है, जुलाई से सितंबर माह में वर्षा ऋतु आती है। राजस्थान की जो 90 से पचानवे परसेंट जो वर्षा है, 90 से पचानवे वर्षा होती है, वो कहाँ से होती है? वो मानसूनी पवनों द्वारा होती है। किससे? मानसूनी पवनों द्वारा आती है। और मानसूनी पवनें अरब सागर और बंगाल की खाड़ी दो जगह से आते हैं। कहाँ कहाँ से आते हैं? राजस्थान में जो मानसूनी पवनें होती हैं वो कहाँ कहाँ से आएंगी? वो आती हैं एक तो अरब सागर से और एक बंगाल की खाड़ी से। अरब सागर की जो जो वर्षा होती है वो कहाँ होती है? वो दक्षिणी राजस्थान में होती है सामान्य तौर पे। अरब मानसून द्वारा जो वर्षा होती है वो किस क्षेत्र में होती है? राजस्थान के दक्षिणी राजस्थान में वर्षा होती है। जबकि बंगाल की खाड़ी से कहाँ होती है? राजस्थान के पूर्वी जो राजस्थान है वहां पर ये वर्षा होती है। और जब इनकी तुलनात्मक अध्ययन किया जाता है, बंगाल की खाड़ी से जो वर्षा हुई और अरब सागर के मानसून से जो वर्षा हुई, तो इसमें बंगाल की खाड़ी के मानसून का ज़्यादा योगदान होता है राजस्थान की वर्षा में। ठीक है, बंगाल की खाड़ी से जो मानसून आता है वहाँ से ज़्यादा वर्षा होती है। इसी वजह से जो पूर्वी क्षेत्र है वहाँ मैदानी भाग ज़्यादा अच्छे से विकसित है क्योंकि वहाँ वर्षा क्षेत्र काफ़ी अच्छा है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
राजस्थान में बंगाल की खाड़ी का मानसून किन क्षेत्रों में मुख्यतः वर्षा करता है? राजस्थान में बंगाल की खाड़ी का मानसून किन क्षेत्रों में मुख्यतः वर्षा करता है? तो देखिए हम अभी बात कर चुके हैं, पूर्वी राजस्थान में ये मुख्यतः वर्षा करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान की सबसे कम वर्षा किस जिले में होती है? राजस्थान की सबसे कम वर्षा किस जिले में होती है? तो हम सभी जानते हैं राजस्थान की सबसे कम वर्षा जैसलमेर, जैसलमेर में होती है और ये लगभग 10 सेंटीमीटर से भी कम हो सकती है। ये कितनी हो सकती है? जैसलमेर में लगभग 10 सेंटीमीटर से भी कम हो सकती है। जब सबसे ज़्यादा वर्षा जिस जिले की बात करें, सबसे वर्ष, सबसे सर्वाधिक वर्षा जो राजस्थान के जिस जिले में होती है वो है झालावाड़। यहाँ लगभग 100 सेंटीमीटर की औसतन वर्षा होती है। कितनी? 100 सेंटीमीटर लगभग औसतन यहाँ झालावाड़ जिले में वर्षा होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अरावली के सहारे फिल इन द ब्लैंक या खाली स्थान सेंटीमीटर समवर्षा रेखा राजस्थान को दो भागों में विभाजित करती है। अरावली के सहारे खाली स्थान सेंटीमीटर समवर्षा रेखा राजस्थान को दो भागों में विभाजित करती है। तो सबसे पहले तो इस क्वेश्चन को समझने के लिए आपको ये पता होना चाहिए कि समवर्षा रेखा क्या है। तो देखिए समवर्षा रेखा वो होती है मानचित्र पर जब समान वर्षा वाले स्थानों को जोड़ने वाली काल्पनिक रेखा। मानचित्र पर समान वर्षा वाले स्थानों को जोड़ने वाली जो काल्पनिक रेखा होती है उसको क्या कहा जाता है? समवर्षा रेखा कहा जाता है। तो हमारे राजस्थान है उसको दो भागों में विभाजित करती है। कौन सी? अरावली पर्वत के सहारे एक समवर्षा रेखा चलती है, वो राजस्थान को दो भागों में विभाजित करती है। तो वो समरेखा, समवर्षा रेखा कितने सेंटीमीटर की वर्षा का औसत समरेखा है वो? वो है 50 सेंटीमीटर समवर्षा रेखा है जो अरावली पर्वत के सहारे। इसका मतलब क्या हुआ, जो पश्चिमी राजस्थान है यहाँ पर 50 सेंटीमीटर से कम वर्षा होती है सामान्यतः, और जो पूर्वी क्षेत्र, जो पूर्वी राजस्थान में विभक्त किया हुआ है, पूर्वी और पश्चिमी राजस्थान विभक्त किया हुआ है अरावली पर्वत श्रृंखला ने, तो पश्चिमी राजस्थान में 50 सेंटीमीटर से कम वर्षा होती है और पश्चिमी भाग में 50 सेंटीमीटर से कम वर्षा होती है और पूर्वी भाग में 50 सेंटीमीटर से अधिक वर्षा होती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हिमालय से आने वाली ठंडी पवनों को क्या कहा जाता है? हिमालय से आने वाली ठंडी पवनों को क्या कहा जाता है? तो क्या कहा जाता है? शीतलहर कहा जाता है। देखिए हिमालय से आने वाली जो ठंडी पवनें हैं उनको क्या कहा जाएगा? शीतलहर कहा जाएगा। रेत ठंडी भी बहुत जल्दी होती है, इस वजह से क्या है, यहाँ जीरो डिग्री तक का तापमान हो जाता है। माउंट आबू राजस्थान में सबसे अधिक ठंडा रहता है सामान्य तौर पर, है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, मावठ किसे कहा जाता है? मावठ किसे कहा जाता है? तो मावठ किसे कहा जाता है? शीत ऋतु में होने वाली वर्षा मावठ कहलाती है, जिसे पश्चिमी विक्षोभ भी कहा जाता है। शीत ऋतु में होने वाली वर्षा जो क्या है, मावठ कहलाती है और जिसे पश्चिमी विक्षोभ भी कहा जाता है। तो ये था आपका इस चैप्टर का आखिरी क्वेश्चन। तो मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर चैप्टर में, तब तक के लिए बच्चों थैंक यू।